नमस्कार दोस्तों, आइए आज हम सभी एक ऐसे टॉपिक पर ध्यान देते हैं दोस्तों। अक्सर आप सभी ने देखा होगा दोस्तों कि बहुत सारे लोग ओवरवेट होने की वजह से प्रॉब्लम्स फेस करते हैं और ओवरवेट होना भी नहीं चाहिए। अगर हमारा वज़न ज़्यादा हो जाता है तो हमारा शरीर जो है वो बहुत सारी बीमारियों का घर बन जाता है दोस्तों। लेकिन जितनी मुश्किलों का सामना हमें ओवरवेट होने पर करना पड़ता है, उतनी ही मुश्किलों का सामना अंडरवेट होने पर भी करना पड़ता है। तो बहुत सारे लोग समाज में हमारे ऐसे भी होते हैं दोस्तों जिनका वज़न कम होता है, दुबले पतले होते हैं। दुबले पतले होने का मतलब है आपका वज़न कम है तो आपकी इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो जाती है। जब आपका इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा नहीं होगा, कमज़ोर होगा, तो आप पे बीमारियों का अटैक बहुत जल्दी हो जाएगा। आपका पाचन तंत्र सही नहीं रहेगा, सही ढंग से काम नहीं करेगा, तो आप दुबले पतले होते हैं, अंडरवेट होते हैं, फिर आपको बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ता है, मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। तो इसके लिए कौन सी ऐसी दवाएँ हैं? चूँकि हम बाज़ारू दवाओं का अगर इस्तेमाल करते हैं तो वो हमारे बॉडी पर साइड इफ़ेक्ट्स भी कर सकते हैं। इसीलिए हम नेचुरली तरीके से, प्राकृतिक रूप से कुछ एक चीज़ें लाए हैं आज शोध के अकॉर्डिंग, जिनका अगर आप सेवन करते हैं तो आप अपने वज़न को बढ़ा सकते हैं और जो हास्यास्पद आप बन चुके हैं, यानी कि आपकी बॉडी पतली होती है तो हमें भी शर्मिंदगी महसूस होती है कहीं भी जाने में, उस चीज़ को दूर कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात अपने आप के लिए कि आप स्वस्थ और स्मार्ट दिख सकते हैं। तो इसके लिए आपको आवश्यक सामग्री क्या होगी वो नोट कर लीजिए दोस्तों। केला लाना है आपको, दूध लाना है, इलायची लाना है। अब इसको कैसे खाना है, मेन बात यह है दोस्तों, सुबह सुबह आपको खाली पेट केला और दूध को अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, यानी कि मिक्स कर लीजिए। जब एक अच्छा मिश्रण बन जाए तो इसे पी लीजिए। अब क्या होता है, बहुत सारे लोग कहेंगे कि मैं केला दूध पीता हूँ फिर भी मेरा वेट नहीं बढ़ा। क्यों नहीं? क्योंकि आपका पाचन तंत्र जो है उसको सही से डाइजेस्ट नहीं कर पाता है। इसलिए आपको उसके दो मिनट बाद केले और दूध के जो जूस है उसको पीने के बाद आपको दो मिनट के बाद एक इलायची को या फिर दो इलायची को चबा चबा करके खा लीजिए अच्छे से, आपको फ़ायदा करेगा। हाँ, दूध और केला में अगर आप किशमिश डाल लेते हैं दस ग्राम, यानी कि बीस से तीस किशमिश डाल करके आप खा लेते हैं तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा दोस्तों। इसके बाद आप दोपहर के खाने के साथ अंकुरित मूंग की दाल लीजिए। ये कैसे होगा, आप मूंग की दाल लाइए, उसको रात को भिगो करके छोड़ दीजिए, फिर उसे कपड़े में लपेट करके रख दीजिए, अगले दिन वो अंकुरित हुआ रहेगा। ऐसे एक बार सिस्टम बन जाएगा तो हर रोज़ का आपका चलता रहेगा। दोपहर के खाने के साथ आप इसका सेवन कीजिए। खाने का जो है अंतराल वो कम कर लीजिए। अगर आप सुबह, शाम और रात को केवल खाना खाते हैं तो इसकी बजाय आप खाने का ड्यूरेशन हर दो घंटे में कुछ न कुछ खाने की आदत बनाइए। ये इलायची आपके डाइजेशन सिस्टम को मजबूत करके आपकी भूख को बढ़ाएगी और ये स्प्राउट्स जो आप लेंगे, यानी कि मूंग की दाल, अंकुरित मूंग की दाल जो आप खाएंगे, ये आपके पाचन तंत्र को सही रखेगा, पेट को सही रखेगा, भूख को बढ़ाएगा। और अगर आप सही से खाना खाएंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि आपका वेट बढ़ जाएगा, आप खूबसूरत दिखने लगेंगे। हाँ, इसके साथ आपको करना क्या होगा कि बॉडीली यानी कि फिजिकल एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी हो जाती है, क्योंकि जब आप इतनी कैलोरी, प्रोटीन और एनर्जी लेते हैं तो उसका सही से डाइजेस्ट होने के लिए आपको उतना वर्कआउट करना पड़ता है। जब आप उतनी मेहनत करेंगे तो वो आपकी बॉडी में मसल्स के रूप में फैट आएगा दोस्तों, जो आपके लिए बेहद लाभकारी साबित होगा। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए मोटे होने के लिए यानी कि आपका वेट बढ़ाने के लिए कुछ घरेलू औषधियाँ लेकर के आए थे। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।